हेलो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी को पता है कि Toolkit mamla कितना तेज़ी से फैल रहा है। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि Toolkit kya hota hai और Toolkit कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया जाता है और Toolkit में कौन कौन से मटेरियल यूज किए जाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या होता है Toolkit? Toolkit किसी मुद्दे को समझाने के लिए बनाया गया एक डॉक्यूमेंट होता है जिसको किसी थ्योरी को प्रैक्टिकल के रूप में समझाने के लिए बनाया जाता है। आसान भाषा में कहें या अदर वर्ड में कहें तो किसी भी आंदोलन या कार्यक्रम को शुरू करने और फिर उसका दायरा बढ़ाने के लिए कुछ एक्शन पॉइंट तैयार किए जाते हैं। इन एक्शन पॉइंट को जिन दस्तावेज में दर्ज किया जाता है उसे Toolkit कहते हैं। Toolkit उन्हीं लोगों के बीच शेयर किया जाता है या सर्कुलेट किया जाता है जिनकी मौजूदगी में आंदोलन का असर बढ़ाने में मदद मिल सकती है, या बोलें तो जिनके लिए ये ज़रूरी होता है। पहले जब कोई रैली या हड़ताल या फिर कोई आंदोलन होता था तब दीवारों पर पोस्टर चिपकाए जाते थे। उस वक्त पोस्टर ही Toolkit की तरह काम करते थे, लेकिन अब वक्त बदल गया है और यह Toolkit अब डिजिटली रूप में कन्वर्ट हो चुका है। अब हम बात करते हैं कि Toolkit में क्या क्या शामिल होता है। Toolkit में सोशल मीडिया पर यूज होने वाले हैशटैग के अलावा किसी दिन, किसी वक्त या किसी ट्वीट या पोस्ट करने से फ़ायदा होगा, इन सभी बातों के जानकारी Toolkit में दी जाती है। Toolkit में लोगों को कैंपेन मटेरियल, न्यूज़ आर्टिकल की जानकारी दी जाती है और उन्हें ये भी बताया जाता है कि प्रदर्शन कैसे करना है, कब करना है और कहाँ करना है और किस तरह से करना है। ये सब जानकारी Toolkit में शामिल होते हैं। अब बात करते हैं कि हम Toolkit का इस्तेमाल कहाँ कहाँ कर सकते हैं। वैसे Toolkit का इस्तेमाल किसी आंदोलन की रणनीति का अहम हिस्सा होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि यह इसका इस्तेमाल सिर्फ रैली या आंदोलन में ही किया जा सकता है। आंदोलन के अलावा तमाम राजनीतिक पार्टियां, बड़ी बड़ी कंपनियां, शिक्षण संस्थाएं और सामाजिक संगठन भी कई बार इस तरह का Toolkit का यूज करती हैं और अपने विचार और प्रोडक्ट की मार्केटिंग करती हैं। तो I hope कि आपको ये पूरी जानकारी समझ में आ गया होगा। Thanks for watching this video.